हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए आज मैं अपना Terrace Garden टूर कराती हूँ। बारिश के बाद मेरे Terrace Garden पर कौन कौन से फ्लावर्स खिल रहे हैं और मेरे प्लांट कैसे चल रहे हैं। ये देखिए गुलाब का प्लांट, कितने सारे गुलाब खिले हुए हैं और बड्स बने हुए हैं सारे ब्रांच पर। फर्स्ट अक्टूबर में ही मैंने इस पर खाद वगैरह दिया था और उसका नतीजा है। देखिए अभी बारिश के बाद जितने सारे पॉट्स हैं मेरे टेरेस पर सबको गुड़ाई करूँगी ताकि सबको धूप लगे, हवा लगे। सारे मिट्टी गीला हुआ है, पड़ा हुआ है। हमारे यहाँ बारिश बंद हो चुका है, अभी धूप निकलने लगा है। ये देखिए कितना खूबसूरत फ्लावर्स इसमें आने लगा है। एक छोटा सा भी गुलाब का प्लांट है, दूसरा वाला उसको भी दिखाती हूँ, उसमें बहुत सारे बर्ड्स बन गए हैं। ये सब खाद वगैरह देने का नतीजा है। चलिए पास से दिखाती हूँ। उस साइड में मैंने गुलाब का प्लांट उठा के रख दिया है, उधर भी धूप लग जाता है। गुलाब प्लांट को चार पाँच घंटा का धूप लगना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए इधर छोटा सा प्लांट है, मैंने प्रूनिंग कर दिया था, नज़दीक से मैं दिखा रही हूँ, दूर से नहीं दिख रहा होगा। ये देखिए प्रूनिंग करने के बाद सारे ब्रांच पर ये बर्ड्स बनने लगा है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। जितना हम लोग प्लांट के कटिंग करेंगे, प्रूनिंग करेंगे, उतना ही ब्रांच निकलता है और फ्लावर्स आता है। देखिए इसमें भी मैंने प्रूनिंग करके खाद वगैरह दे दिया था। बड़ा वाला प्लांट गुलाब का मैं कटिंग नहीं करती हूँ अभी, उसमें बहुत सारे फ्लावर्स आता है, इसीलिए इधर बड़ा वाला ये देखिए गुलहर का प्लांट है जो रिपोर्ट किया था, इसमें भी नए नए पत्ते आने लगे हैं। ये देसी गुलहर है और इधर बोगनबेला भी खिल रहे हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये पिंक कलर का। सारे मैं कटिंग से तैयार की हूँ। पिछले साल कटिंग लगाई थी, मेरे चार कटिंग तैयार हो गए थे। देखिए सब में फ्लावर्स आने लगा है। बारिश के पानी मिल जाने से बहुत अच्छा से ग्रो हो जाता है सब प्लांट। बाकी जो सेकुलेंट टाइप के होते हैं वो प्लांट तो ख़राब हो जाते हैं, बाकी प्लांट तो बारिश से फ्रेश फ्रेश हो जाते हैं और खुश भी हो जाते हैं, क्योंकि बारिश पानी मिलने से ही ये प्लांट इतने अच्छे से ग्रोथ पकड़ लेता है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है बोगनबेला प्लांट। मैंने कितने सारे कलर में कटिंग लगाई थी, लेकिन मेरे सब कटिंग एक ही कलर के लग गए हैं, एक ही पिंक कलर के हैं कटिंग मेरे सारे तैयार हुए हैं। और इधर देखिए मुर्गा फूल, ये भी बहुत खूबसूरत लगता है, ये भी खिलने के लिए तैयार हो गए हैं। इसके लीव्स देखिए कितना खूबसूरत लगता है। बहुत सारे मेरे हो गए हैं छोटे छोटे, अभी सीड से तैयार किया था मैंने। और ये देखिए कोलियस, मेरे garden में बहुत सारे कोलियस हो गया है। इसको पिंचिंग करके कटिंग करके कहीं भी मिट्टी में फेंक दीजिएगा, ये अपने आप ग्रो हो जाता है और बहुत खूबसूरत लगता है garden में, ये कलरफुल लगता है। कोई भी कलर का लगाइए। देखिए मेरे पास चार पांच कलर है सारे, इधर उधर सब जगह मैंने लगा दिया है कोलियस प्लांट। देखिए और इसको तीन चार घंटे का धूप मिल जाता है सुबह का, इधर दो और दो, दो घंटा और शाम को दो घंटा। इसलिए इसका लीव्स देखिए कितने कलरफुल बनते जा रहे हैं। ज़्यादा धूप में रखने से प्लांट ख़राब हो जाता है, लेकिन धूप मिलना भी ज़रूरी होता है। इसका लीव्स कलरफुल लेने के लिए आपको धूप में भी रखना ज़रूरी होता है। दो घंटा सुबह दीजिए, चाहे दो घंटा शाम को। इधर देखिए आटे की थैली में लगा हुआ है। मेरे इतने सारे कोलियस हो गया है कि पॉट की कमी हो गया है। इधर सदाबहार खिल रहे हैं, अपना फ्लावर्स देते जाते हैं। ये पुराना हो जाता है, उसको मैं कटिंग कर देती हूँ और नए नए प्लांट अपने आप ही ये सदाबहार अपने आप हो जाता है, उगाता है। मैंने सदाबहार को लगाती नहीं, एक बार लाकर लगा दिया, उसके बाद मेरे garden में पड़े ही रहता है। देखिए इस तरह कलरफुल लीव्स वाले मैंने प्लांट इधर लगा दिया है, कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए। और इधर कलंचो देखिए मेरे बारिश के पानी से सब ख़राब हो गया है, थोड़ा गलने लगा है। इसको जल्दी मैं अलग अलग पॉट में लगा दूँगी। एक ही पॉट में मैंने बहुत सारा छोटे छोटे कटिंग लगा दिया था, सारे चल गए हैं, लेकिन बारिश पानी पड़ जाने से गल गया है। इसको उठाकर अभी धूप में रखूँगी और उसको अलग अलग पॉट में लगा दूँगी। इधर टट्टन वाइन ये भी अच्छे से चल रहे हैं, छोटा लिप्स वाले और बड़ा लिप्स वाले। टट्टन वाइन मेरे garden में बहुत हो गए हैं, जिसको मुझे निकाल निकाल कर फेंकना भी पड़ता है। और इधर देखिए स्नेक प्लांट मैंने टेरेस पर भी लगा दिया है, लेकिन पॉली बैग में सब लगा हुआ है, पॉट्स नहीं है। नीचे तो बहुत सारे लगा हुआ है, ऊपर भी लगा हुआ है। देखिए सीताफल का बीज मैंने लगाया है, ये भी लग गए हैं। अभी वेजिटेबल लगाने का भी मौसम है, आप कोई भी वेजिटेबल सीड से तैयार कर सकते हैं। देखिए इधर भी कोलियस है, इस तरह पिंचिंग करते रहिए, एक ही प्लांट में इतना घना और बुशी हो जाएगा। इस तरह पिंचिंग करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाता है और घना और बुशी भी हो जाएगा और बहुत खूबसूरत लगता है। देखिए इस तरह मैं पिंचिंग करती रहती हूँ और इसको कोई भी मिट्टी में इस तरह डाल देती हूँ, वहीं से ग्रो हो जाता है। इधर बल्ब वाले प्लांट है, फुटबॉल लिली, ये अभी खिल चुका है, अभी नहीं खिला है। इधर देखिए ये कौन सा प्लांट है, इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, ये अपने आप ही आ गए मेरे garden में। मैंने इसको उगाया भी नहीं है, लेकिन सीड से बहुत सारे तैयार हो गया है। और इधर देखिए टिकोमा कितना बड़ा हो गया है मेरा प्लांट। देखिए खिलने के लिए तैयार हो गया है, बड्स बन गए, कटिंग से मैंने तैयार किया था, बहुत जल्दी ये बड़ा हो जाता है। और इधर देखिए गार्लिक वाइन, इसका भी मैंने दो कटिंग लगाई थी, दोनों ही मेरे लग गए हैं। अरे देखिए नए नए पत्ते भी आ गए हैं। उधर देखिए खिलता हुआ मुस्कुराता हुआ मेरे प्लांटर सब कितने खुश लग रहे हैं। उसमें का प्लांट सब बारिश से अच्छे से ग्रो हो गया है। देखिए बहुत खूबसूरत लगता है garden में। और इधर बरमीना है, मेरे बरमीना दो कलर का है, उधर पॉट में भी लगे हुआ है, उसको भी दिखाऊँगी, पर्पल कलर और एक गुलाबी कलर। और इसमें एक बुर्ज खलीफा है प्लांट शायद इसको बोलते हैं, उसका मैंने एक डंडी लगा दिया था। देखिए इसका लीव्स बहुत खूबसूरत लग रहा था, मैं वहीं से कटिंग लाकर ये लगा दिया है, पार्क में लगे हुए थे।
चल गए हैं। इसी में बरमीना भी लगा हुआ है। ये परमानेंट प्लांट है, बरमीना प्लांट हमेशा garden में रहेंगे आपके। इधर भी सदाबहार खिल रहे हैं। बड़े बड़े प्लांट जो होते हैं मैं पीछे की तरफ़ लगा देती हूँ और आगे छोटे छोटे इधर गेंदा का फ्लावर से कटिंग से मैं तैयार की हूँ। इस बार मैं ज़्यादा कटिंग तैयार नहीं कर पाई गेंदा का, दो चार लगाई थी वो लग गए हैं, फ्लावर्स भी आ गया है। इधर देखिए मिर्ची ही भी कैसे भी खिलने के लिए तैयार हो गया है। कितने सारे बर्ड्स बन गए हैं देखिए। एक ही टंकी में बहुत सारे मेरे प्लांट इसमें लगा हुआ है। उधर पीछे की तरफ़ बेली के प्लांट लगा दी हूँ, वो भी अच्छे से चल रहे हैं, ये भी चल रहा है। और दूसरे वाला टंकी में देखिए चंपा का मैंने लगाई थी प्लांट, देखिए इसमें वाइट कलर का फ्लावर्स आ गया है। पॉट में था तो फ्लावर्स नहीं आ रहा था, इसमें रिपोर्ट करने के बाद अभी पहला बार इसमें फ्लावर्स आया है। और नीचे टट्टन वाइन लगा दी हूँ, जब भर जाएगा टट्टन वाइन बहुत खूबसूरत लगेगा। और इधर कैक्टस प्लांट सब है, सबको मैंने धूप में रख दिया है। धूप लग जाएगा तो अच्छे से फ्रेश हो जाएगा, क्योंकि कैक्टस पानी, कैक्टस में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ता है। और इधर देखिए साइकस पाम का मैंने छोटा सा बेबी प्लांट लगाया था, इसमें नए लीव्स आ गया है। ये बेबी प्लांट से ही लगता है। इधर सारे मेरे कीवी ने रखा हुआ है, देखिए सब में कोलियस प्लांट अच्छे से चल रहे हैं, लेकिन इसमें बारिश का पानी नहीं पड़ता है। मैं पानी अलग से देती हूँ, वहीं पानी मिलता है। और इधर अपराजिता का देखिए मैंने कटिंग करने के बाद देखिए इसमें कितने ब्रांच आ गया और फ्लावर्स भी आ गया है। मैं बेल के रूप में इसको नहीं रखती हूँ, प्लांट के रूप में वीडियो भी आप लोग के साथ शेयर किया था। देखिए उसके बाद से देखिए फ्लावर्स भी आ गया है, दोनों प्लांट में फ्लावर्स आ गया और कितने सारे ब्रांच भी आ गया प्रूनिंग करने के बाद। देखिए इधर पॉट वाले भी देखिए कितने सारे प्रूनिंग करने के बाद भर चुका है ब्रांच और इसमें फ्लावर्स खिलने के लिए तैयार हो रहे हैं। इस तरह आप लोग भी इसको बुशी और घना बना सकते हैं। इधर ग्रीन लीव्स वाले ड्रेसेनिया है, लाल लीव्स वाले मेरे नीचे रखा हुआ है। इधर जेट प्लांट जो स्टैंड पर रखे हुए भी सब अच्छे से चल रहे हैं। मैं जल्द ही एक और स्टैंड बनाऊंगी, जो खुले में जो Terrace Garden पर रखा हुआ है जेट प्लांट, उसको रखने के लिए एक और स्टैंड बनाऊंगी, ज़रूर देखिएगा। इधर में अच्छे से चल रहा है जेट प्लांट, पानी से ख़राब हो जाता है अगर बाहर आता। और इधर देखिए टट्टन वाले सब वेस्ट मटेरियल में, वेस्ट मटेरियल में सब लगे हुए हैं, ये सब अच्छे से चल रहे हैं। देखिए ये गेट के पास ही रखा हुआ है ये स्टैंड जो बनाई थी वेस्ट मटेरियल का, ये सारे में टट्टन वाइन कितने अच्छे से चल रहे हैं देखिए। और उधर देखिए मेरे ये ऑरेंज कलर का टिकोमा है, इसमें भी फ्लावर्स आ रहा है, लेकिन ये छोटा ही प्लांट होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं। इसको भी मैंने कटिंग से तैयार की हूँ, इसमें भी ऑरेंज कलर के खिलते रहता है, कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए। ये सबको तीन चार घंटा का धूप मिल जाता है। इधर देखिए एक छोटा सा इसमें परचुलुका का कटिंग गिर गया, इसमें फ्लावर्स आ रहा है। और इधर देखिए अलमंडा भी येलो कलर वाले कितना खूबसूरत खिल रहे हैं देखिए, इसमें कितने सारे बर्ड्स बना हुआ है। सब धूप मिलना भी ज़रूरी होता है। सारे प्लांट मेरे इधर में सब धूप में रखा हुआ है।
देखिए कितना खूबसूरत येलो कलर का है। इधर बेली का भी, बेली नहीं है, सॉरी, चांदनी का भी है, ये भी खिल रहे हैं। और इधर बारिश के बाद देखिए रेन लिली मेरे कितने सारे फ्लावर्स आ, आ रहे हैं, कितना खूबसूरत लग रहा है, वाइट कलर और इधर ये पिंक कलर। बारिश में बहुत अच्छे से फ्लावर्स आता है, बारिश के बाद भी ये अच्छे से खिल रहे हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। इस बल्ब से तैयार कर सकते हैं, ढेरों सारे प्लांट बन जाता है एक बल्ब से। और इधर भी बरमीना है मेरा। देखिए कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, साथ के साथ शेयर कीजिए। Thank you friends.